Welcome student, myself Dr. Savita Meena. और लास्ट लेक्चर में हमने शुरू किया था ब्रॉन्स्टेड लोरी थ्योरी, ब्रॉन्स्टेड लोरी सिद्धांत, जिसकी डेफिनेशन हम पढ़ चुके थे। डेफिनेशन के बाद हमने new topic just as a introduction हमने बताया था कॉन्जुगेटेड acid base pair, जिसको हिंदी में हम कहते हैं संयुग्मी अम्ल क्षार युग्म। तो ब्रॉन्स्टेड लोरी सिद्धांत के अनुसार हमें ये पता है कि अम्ल एक प्रोटॉन दाता है, एक प्रोटॉन दाता पदार्थ है, और जो क्षार है वो प्रोटॉन ग्राही है। तो उन्हीं अभिक्रिया के आधार पर हमने ये बताए हैं कि इनके कॉन्जुगेटेड acid base क्या हो सकते हैं। तो उसका मतलब ये है कि मान लो कोई पदार्थ है जिसके पास प्रोटॉन नहीं है, जिसमें प्रोटॉन ग्रहण करने की क्षमता है, तो वो क्या होगा, प्रोटॉन ग्रहण करके बेस में कन्वर्ट हो जाएगा। और कोई ऐसा पदार्थ है जो कि अम्ल बना लेता है, वो बेस है, हाइड्रोजन आयन लिया और अम्ल में कन्वर्ट हुआ। तो जो स्टार्टिंग में जो पदार्थ था जिसके पास कोई प्रोटॉन नहीं था, उसने प्रोटॉन लेकर बेस में कन्वर्ट हुआ, तो वो दोनों एक दूसरे का जो अम्ल है उसका संयुग्मी क्षार हुआ। तो इस तरह से हम उनको संयुग्मी अम्ल क्षार युग्म कहते हैं। यहाँ पर हम एक्सप्लेन करने के लिए मान लो हमने ये रिएक्शन ली HCl, HCl की हमने रिएक्शन करवाई वाटर से। ये हमें पता है HCl जो है वो इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन डोनोट डोनेट कर सकता है, प्रोटॉन डोनर है, और वाटर है वो प्रोटॉन एक्सेप्ट कर सकता है, प्रोटॉन ग्राही है। तो HCl को हम बोल रहे हैं acid, वाटर को हम बोल रहे हैं बेस। जब HCl ने क्या किया, अपना प्रोटॉन देकर क्लोराइड आयन में कन्वर्ट हो गया। तो अब यहाँ पर प्रोटॉन देने की क्षमता नहीं है क्योंकि क्लोराइड आयन बना है, सिर्फ प्रोटॉन ले सकता है। तो अब इस कंडीशन में ये हो गया हमारा बेस क्योंकि ये ले सकता है, और जो हमारा हाइड्रोनियम आयन है ये ऑलरेडी H plus ion ले चुका है, बट इसके पास एक्स प्रोटॉन है, ये प्रोटॉन डोनेट कर सकता है। तो इस केस में ये हो जाएगा acid. तो ये हो गया हमारा acid. इसको दोबारा से समझाने के लिए, ये है हमारा acid, ये है हमारा बेस। इस acid का ये हो गया संयुग्मी बेस, ठीक है, और इस बेस का ये हो गया संयुग्मी acid. इनको हम कॉन्जुगेटेड बेस भी बोल सकते हैं, ये कॉन्जुगेटेड बेस और ये कॉन्जुगेटेड acid, इसका ये बेस है और ये acid है। तो इन कॉम्बिनेशंस को हम बोलते हैं कॉन्जुगेटेड acid base pair. कैसे?
Consider a reaction, one proton H plus ion going to water and one proton going to chloride ion. ठीक है, in this reaction HCl donate a proton to H3O ion, H3O, H2O water and therefore an acid. ये acid है। Water on the other hand acceptor a proton from the HCl, so वो base हुआ, तो ये acid हो गया, ये base हो गया। सेम टाइम हुआ क्या, रिवर्स रिएक्शन में इक्विलिब्रियम प्रोसेस में रेट जो फॉरवर्ड रिएक्शन है वो ऑलमोस्ट सेम हुई इक्विलिब्रियम की वजह से। तो जो H three O hydronium ion है उसने क्या किया, प्रोटॉन डोनेट किया क्लोराइड को, तो जो एच थ्री ओ है वो हमारे पास acid हुआ, जो हमने बताया भी है acid है, और जो क्लोराइड है वो एज ए एक्सेप्टर है, प्रोटॉन एक्सेप्टर, तो वो हमारे पास बेस हो गया। तो इस तरह से ये हो गए कॉन्जुगेटेड acid base pair. तो कॉन्जुगेटेड acid base pair में इस acid का जो पेयर है वो ये है, इसका जो पेयर है वो ये है। ठीक है, तो यहाँ पर ये हमने दिखा रखा है HCl chloride ion दे भी सकता है, फिर क्लोराइड आयन हाइड्रोजन आयन लेकर वापस से HCl में कन्वर्ट हो सकता है। The member of which can be formed from each other mutually by the gain और loss of proton are called conjugated acid base pair. तो इसी को हम बोल रहे हैं HCl और क्लोराइड ये एक दूसरे के acid base pair हैं, हाइड्रोनियम आयन और वाटर ये दूसरे के एक दूसरे के acid base pair हैं, तो इसी को हम बोलते हैं conjugated acid base. If the above reaction the HCl is labelled as acid and its conjugated base क्या होगा, chloride. The further if H2O is designated as a base to, then इसका जो कॉन्जुगेटेड acid है वो होगा हाइड्रोनियम आयन। तो ये acid base जो है इक्विलिब्रियम में हमने रिप्रेजेंट किए हैं। यहाँ हम कुछ एग्जांपल्स देख रहे हैं इन्हीं के, acid और उसके कॉन्जुगेटेड बेस। तो नेम क्या है, in the order of the decreasing the strength as an acid, उसको हम बता रहे हैं। फर्स्ट हमने लिया परक्लोरिक acid, जिसका फॉर्मूला है H C L O four. Hydrogen ion दे देगा तो कन्वर्ट हो जाएगा इसके कॉन्जुगेटेड बेस में, जिसको हम बोलते हैं परक्लोरेट आयन। ये स्ट्रॉन्गेस्ट acid है, बट जो उसका कॉन्जुगेटेड बेस होगा वो वीकेस्ट होगा। ओके, इसी तरह से सल्फ्यूरिक acid. सल्फ्यूरिक acid क्या है, स्ट्रॉन्ग acid है बट इसका जो बेस होगा वो वीकेस्ट होगा, जिसको हम बोल रहे हैं हाइड्रोजन सल्फेट आयन। तो इस सीरीज में जैसे हम ऊपर से नीचे की तरफ जाएंगे, जो हमारा acid स्ट्रेंथ है वो डिक्रीज होगा, बट इसमें जो बेस स्ट्रेंथ है वो इंक्रीज होगा। क्यों होगा? क्योंकि acid जितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा उसका जो कॉन्जुगेटेड बेस है वो उतना ज़्यादा वीक होगा। तो जैसे जैसे हम, हमने कुछ एग्जांपल्स लिए हैं, hydrochloric acid, nitric acid, hydronium ion, तो ये इनके acid base पेयर दिए हैं जो कि आप इसमें देख सकते हैं। जैसे जैसे हम नीचे तक जाते हैं, hydronium ion, hydrogen sulphate ion, phosphoric acid, acetic acid, तो इन सब ने अपना हाइड्रोजन देकर किसमें कन्वर्ट हो गए, कॉन्जुगेटेड बेस में। नीचे की तरफ जाते जाएंगे, जो acid स्ट्रेंथ है वो डिक्रीज होती जाएगी और जो बेस स्ट्रेंथ है, कॉन्जुगेटेड बेस स्ट्रेंथ है, वो इंक्रीज होते जाएंगे। बिल्कुल लास्ट में हम गए हैं मीथेन। मीथेन हमारा वीकेस्ट बेस है, हाइड्रोजन आयन दे सकता है but it is a weakest base. तो इसकी वजह से क्या होगा, इसका जो कॉन्जुगेटेड बेस बनेगा वो स्ट्रॉन्गेस्ट होगा। तो methide ion strongest conjugated base है, बट मीथेन ये वीकेस्ट acid है। तो acid स्ट्रेंथ ऊपर की तरफ इंक्रीज होगी, कॉन्जुगेटेड बेस स्ट्रेंथ नीचे की तरफ होगी। तो जितना स्ट्रॉन्ग acid होगा उतना ही वीक उसका कॉन्जुगेटेड बेस बनेगा, और जितना वीक acid होगा उतना ही उसका जो स्ट्रॉन्ग है वो कॉन्जुगेटेड बेस बनता है। तो ये हमने एग्जाम्पल्स बताए हैं। इसके बाद हम देखेंगे, ये हमने HCl और वाटर का कॉन्जुगेटेड acid base pair का हमने पढ़ा था। यहाँ पर हम देख सकते हैं HCl जिसको हमने acid कहा था, इसका कॉन्जुगेटेड बेस हमने कौन सा बताया था, क्लोराइड। वाटर का कॉन्जुगेटेड acid किसको बताया था, हाइड्रोनियम आयन। तो ये acid base पेयर हो गए, conjugated acid base pair, one this one and second this one. अब मुझे लग रहा है ये आपको अच्छे से क्लियर हो गया है कि acid बेस का कॉन्जुगेटेड पेयर क्या है। This is the fundamental equation representing the relationship between an acid and base on the basis of Bronsted concept. Thus, on the basis of this concept, acid 1 and base 1 form one conjugated acid base pair. ये acid 1 और ये base 1, and acid 2 and base 2 form another conjugated acid base pair. तो इस तरह से ये हमने एग्जाम्पल बताया है। Two important axiom of the Bronsted concept and position of the equilibrium is in acid base reaction.
So let us again consider the reaction hydrochloric acid plus water, ये बनाएंगे कॉन्जुगेटेड acid base pair में हाइड्रोनियम आयन और क्लोराइड। तो ये इक्विलिब्रियम में ये जो मिक्सचर है यहाँ पर हमारे पास टू एसिड्स होंगे, HCl और हाइड्रोनियम आयन, और इसी तरह से हमारे पास टू बेस होंगे, वाटर एंड क्लोराइड आयन। तो ये हमें पता है कि जो HCl है वो स्ट्रॉन्गेस्ट acid है, तो जो क्लोराइड बना है बेस वो वीकेस्ट कॉन्जुगेटेड बेस है। इसी तरह से जो H2O है वो हमारे पास स्ट्रॉन्गेस्ट बेस है, तो इसलिए जो हमारे पास इसका कॉन्जुगेटेड acid बनेगा वो वीकेस्ट बनेगा। तो इसके आधार पर the stronger acid and weaker base form one conjugated acid base pair and weaker acid and strong base form another conjugated acid base pair. मतलब ये है कि जो कॉन्जुगेटेड acid base pair होगा उसमें अगर acid स्ट्रॉन्ग है तो कॉन्जुगेटेड बेस है वो वीक होगा, और अगर acid हमारा वीक है तो उसका कॉन्जुगेटेड बेस है वो स्ट्रॉन्ग होगा। तो ये पेयर में एक वीक होगा और एक स्ट्रॉन्ग होगा। Acid base कुछ भी हो सकते हैं। ये अभी हमने चार्ट में भी देखे हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमने देखे जिसमें हमने लास्ट तक बताया कि जो मिथेन है वो वीकेस्ट बेस है और उसका जो कॉन्जुगेटेड acid है मिथाइट वो स्ट्रॉन्गेस्ट है। तो ये हमने कुछ एग्जाम्पल्स लिए हैं यहाँ पर। स्ट्रॉन्गेस्ट acid ये हम पढ़ चुके हैं। इसके बाद हम नेक्स्ट देखते हैं। हमने लिया एसिटिक acid को वाटर में। Equilibrium is reached when the reaction is proceed to the right only to a slight extent with only small fraction of acetic acid present in the form of ion. हमने एसिटिक acid लिया और यहाँ पे हमने वाटर लिया। तो जो acid है एसिटिक acid वो वीकर acid है, तो उसका जो बेस बनेगा कॉन्जुगेटेड बेस वो हमारा स्ट्रॉन्गेस्ट होगा। और इस केस में अगर ये वीकर acid है तो ये जो बेस ले रहे हैं हम वाटर, इसको भी हम क्या कहेंगे कि ये वीकर बेस है। ये जब हाइड्रोजन आयन दे सकता है तो ये हाइड्रोजन आयन ले सकता है, तो वीकर बेस है तो इसका ये स्ट्रॉन्गेस्ट acid बनेगा। तो यहाँ पर इक्विलिब्रियम में the longer arrow indicate the position of equilibrium lies on the left direction. तो ये हमने इसका कुछ रिएक्शंस पढ़ी हैं। एविडेंटली जो हाइड्रोनियम आयन है वो क्या कर रहा है, हाइड्रोजन आयन में जो इक्विलिब्रियम में टू नंबर पे है वो स्ट्रॉन्गेस्ट acid है, और जो एसिटिक आयन है, एसिटेट आयन है, वो स्ट्रॉन्गेस्ट बेस है। It is also an evident that the strongest acid hydronium ion has a weaker conjugated base and water and strongest base Acetate ion as a weaker conjugated base, जो हमारा है acetic acid, where the see that the all proton transfer reaction, protolysis reactions run downhill from the predominantly the weaker acid and weaker base. तो कॉन्जुगेटेड acid base जो सिद्धांत है इसमें मेनली हम यही बता रहे हैं कि जो हमारी acid base पेयर बनता है उसमें एक स्ट्रॉन्ग होगा और एक वीक होगा। इसके आधार पर दो रिएक्शंस हमने एक्सप्लेन की हैं, एक स्ट्रॉन्ग acid की वाटर के साथ इसमें HCl है और एक हमने वीक acid की वाटर के साथ जिसमें कि एसिटिक acid है। और हमने एक पूरी टेबल बताई है जिसमें हमने बताया कौन कौन से स्ट्रॉन्ग acid हैं, उनके कौन कौन से कॉन्जुगेटेड बेस बनेंगे। तो स्ट्रॉन्ग acid के वीक बेस बनेंगे और वीक acid के स्ट्रॉन्ग बेस बनेंगे। तो यहाँ पर आज हम ये कंप्लीट कर रहे हैं ब्रॉन्स्टेड लॉरी सिद्धांत का। तो इसमें जो ध्यान में देने वाली बात है वो ये है कि एक जो कोई पदार्थ हमने लिया वो अम्ल की तरह तभी बिहेव करेगा जबकि उसके पास कोई दूसरा पदार्थ हो जो कि प्रोटॉन ग्रहण कर सकता है। अदरवाइज वो अम्ल है वो प्रोटॉन किसको देगा। हम प्रोटॉन ग्राही और प्रोटॉन दाता के आधार पे ही ब्रॉन्स्टेड लॉरी सिद्धांत हम बता रहे हैं। तो अगर दूसरा कोई मॉलिक्यूल नहीं है जो हाइड्रोजन आयन ले सकता है, उस केस में हम उस पदार्थ को अम्ल नहीं कह सकते हैं। जैसे हमने एग्जाम्पल में लिया था HCl जल में ही अम्ल और क्षार को हम कॉन्जुगेटेड acid base सिद्धांत से बता सकते हैं। इसकी जगह अगर हमने HCl के साथ बेंजीन ले लिया तो ये एसिडिक कैरेक्टर शो नहीं करेगा, क्योंकि HCl अपना हाइड्रोजन आयन तो दे देगा, बट जो बेंजीन है वो हाइड्रोजन आयन ग्रहण ही नहीं करेगा। जब ग्रहण नहीं करेगा तो हम उसको acid base नहीं बोल सकते हैं। एक और जो इसका हमें जो पॉइंट लगा, कमी जो मान सकते हैं कि अणु हो, धनायन हो या ऋणायन हो, ये सारे अम्ल क्षारक हो सकते हैं, परंतु उन सारे केसेस में हाइड्रोजन आयन देना या लेना कंपलसरी है कि दूसरा मॉलिक्यूल हमारे पास हो सकता है, तभी हम कॉन्जुगेटेड acid base pair बना सकते हैं। यहाँ पर ये ब्रॉन्स्टेड लॉरी सिद्धांत हम कंप्लीट करते हैं। Next the utility of the Bronsted concept. Utility हम नेक्स्ट uh, उसमें डिटेल में पढ़ेंगे या हम इनको शॉर्ट में देख लेते हैं। It defines the acid and base in term of the substance themselves and not in term of their ion in aqueous solution. कहने का मतलब ये है कि ये डिफाइन करते हैं कि जो सब्सटेंस है वो acid है या बेस है, वो उनके जो आयन्स है एक्वस सॉल्यूशन में उसके आधार पर नहीं बताते हैं। एग्जाम्पल के लिए HCl acid है, क्यों acid है? क्योंकि हाइड्रोजन आयन दे रहा है, यहाँ पर किसी भी सॉल्यूशन की कोई बात नहीं हुई है। इसी तरह से जो Bronsted Concept है that recognize that the acid base behavior is neither restricted nor dependent on any particular solvent, किसी सॉल्वेंट पे ये डिपेंडेंट नहीं है।
Third one, this concept is useful in accounting for the hydrolysis of salt solution. जितने भी सॉल्ट सॉल्यूशन है उनका हाइड्रोलिसिस में इसको यूज़ किया जा सकता है। कैसे? जब हम सॉल्ट को डिज़ोल्व करते हैं वाटर में तो उसमें क्या होता है कि जो कंसंट्रेशन है, unbalance concentration of the solvent, जिसमें हाइड्रोनियम आयन होते हैं, हाइड्रोक्सिल आयन्स होते हैं, ये हमें मिलते हैं। If the salt cation and anion differ in proton donor and proton acceptor properties toward the water, अगर ये वाटर के, अ, जो रेस्पेक्ट में इनका डिफरेंट होगा डोनेटिंग और एक्सेप्टिंग प्रॉपर्टीज़। दिस पॉइंट को हम इसको समझाने के लिए फॉर एग्जांपल हमने एक एक्वस सॉल्यूशन लिया फेरिक क्लोराइड का। जो फेरिक क्लोराइड का एक्वस सॉल्यूशन है, हम ये मानते हैं ये एसिडिक है। प्रोटॉन डोनर एबिलिटी जो है हाइड्रेट फेरिक आयन की, उसके वजह से ये एक्सीड करती है than the proton acceptor ability of chloride, जो क्लोराइड की प्रोटॉन एक्सेप्टर एबिलिटी है उसकी वजह से। और considerably excess of hydronium ion is produced in the solution making ferric chloride acidic. इसी वजह से इसका जो फेरिक क्लोराइड का सॉल्यूशन है वो एसिडिक होता है। और एक्वा सॉल्यूशन जो है, फॉर एग्जांपल हमने ये ले लिया सोडियम कार्बोनेट, ये अल्कलाइन होता है। इसका रीज़न क्या है कि जो प्रोटॉन एक्सेप्टर एबिलिटी है कार्बोनेट की, वो एक्सीड करती है proton donor ability of hydrate sodium ion, जैसा कि इस इक्वेशन में हम देख सकते हैं। इसका एल्कलाइन होने का मतलब ये है कि जो इसका कार्बोनेट आयन बना है, इसकी प्रोटॉन डोनेटिंग एबिलिटी है वो हाइड्रेट सोडियम आयन को बताती है। किस तरह से होगा, ये इजीली प्रोटॉन्स ले सकता है और इसी तरह से हम वाटर के साथ इसकी अभिक्रिया करके ये बता सकते हैं। नेक्स्ट द लिमिटेशन, जो ब्रॉन्स्टेड लॉरी सिद्धांत है उनकी लिमिटेशंस क्या है। एक तो ये है कि this concept lays excess emphasis on the proton transfer. इसमें जो पूरा ध्यान खींचा गया है वो प्रोटॉन ट्रांसफ़र की तरफ ही खींचा गया है। Although it is true that most common acids are protonic in nature, yet there are many which are not. एक कॉमन बात है कि ज़्यादातर एसिड्स ऐसे होते हैं प्रोटॉन ट्रांसफ़र के बेसिस पे हम बता सकते हैं, बट कुछ ऐसे एग्जांपल्स भी हैं जिनमें प्रोटॉन नहीं है परंतु फिर भी वो एसिड ही है, जैसे एल्यूमिनियम क्लोराइड। और इसका जो और लिमिटेशंस हैं उसमें है the number of acid base reaction in which no proton transfer takes place. तो ये एक हम रिएक्शन यहाँ बता रहे हैं, जैसे हमने सल्फर डाइऑक्साइड लिया, इनका खुद का आयनाइजेशन इफेक्ट होता है। तो ये जो स्वतः आयनन से ये इसका पॉजिटिव आयन भी बनाते हैं, नेगेटिव आयन भी बनाती हैं और ये Acid भी है और बेस भी है। यहाँ पर कोई प्रोटॉन एक्सचेंज नहीं हुआ है। Thus, the protonic definition cannot be used to explain the reaction occurring in non-protonic solvents such as carbonyl chloride, sulfur dioxide, nitrogen का कंपाउंड्स हो सकते हैं और ये ब्रोमो के कंपाउंड्स हो सकते हैं। इन सब के लिए हम ये नॉन प्रोटोनिक सॉल्वेंट हैं तो हम इस ब्रॉन्स्टेड लॉरी सिद्धांत को क्लियरली नहीं समझा पाते हैं। तो यहाँ पर आज हमने कंप्लीट की है, इसकी क्या-क्या कमियाँ हैं। नेक्स्ट टॉपिक में हम पढ़ेंगे इनका यूटिलिटी क्या है, ब्रॉन्स्टेड लॉरी सिद्धांत के आधार पर हम कौन-कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स पीरियोडिक टेबल में या जो एसिडिक और बेसिक नेचर है बफर सॉल्यूशंस का, दुर्बल अम्ल क्षारों का डिसोसिएशन कांस्टेंट है, वो किस तरह से निकाल सकते हैं, वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में। Thank you students.